अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका BABLOO LAHORI और आज मैं review करने वाला हूं Infinix zero 30 4G को। ऑलमोस्ट एक मंथ हो गया इस फ़ोन को लॉन्च हुआ है पाकिस्तान में और आज भी इस फ़ोन की ब्लैक मार्केट चल रही है। साठ हज़ार रुपये ऑफिशियल प्राइस है और ये फ़ोन कहीं पे तिरसठ में बिक रहा है, पैंसठ में बिक रहा है, अड़सठ हज़ार रुपये में, मतलब इस तरह चीज़ें चल रही हैं, चाहे आप ऑनलाइन चले जाओ चाहे आप ऑफलाइन चले जाओ। तो आज ये इस review में ना मैं आपको एक क्लियर सी पिक्चर देने वाला हूँ इस फ़ोन की, क्या ये फ़ोन आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। अब सोचा तो था मैंने ये फ़ोन अपनी नॉर्मल प्राइस के ऊपर आएगा तो मैं इसको review करूँगा, बट भाई नहीं रुक रही ब्लैक मार्केट। और जो इसका रिस्पॉन्सिबल जो है ना मेरे हिसाब से मेनली मैं ब्रांड को रखना चाहूँगा। उसका रीज़न है कि प्रोडक्ट आपने लॉन्च की है, आपने जो प्राइस इस फ़ोन की सेट की है, आपको मेक श्योर करना चाहिए वो प्राइस आपके जो बायर्स हैं, जो आपके लॉयल फैंस हैं उनको मिलेगी। आपने शॉर्टेज रखी हुई है स्टॉक की, आगे जो आपके एमडीज़ हैं जो एरिया वाइज स्टॉक डिस्ट्रीब्यूट करते हैं उनको हरामखोरी की आदत पड़ी हुई है, वो आगे शॉर्टेज का बहाना बना के महंगा बेचते हैं। फिर शॉप वालों के पास भी ज़ाहिर चीज़ महंगी मिलती है तो शॉप वाले भी फिर आगे मतलब उनका जहाँ पे चलता है वो भी चला लेते हैं। कुछ शॉप वाले मतलब थोड़ा बहुत अपना जो फेयर मार्जिन है वो रखते हैं। तो असल में जो ब्लैक मार्केट है ना, इसका रोकने का काम है ब्रांड का। स्टॉक अवेलेबिलिटी करवाना, जब प्रॉपर आपकी सप्लाई अवेलेबल होगी तो फिर शॉर्टेज ही नहीं होगी इस चीज़ की। तो ब्रांड्स को इस चीज़ के ऊपर थोड़ा चेक एंड बैलेंस ज़रूर रखना चाहिए कि वो अगर कोई प्रोडक्ट सिर्फ Infinix नहीं दूसरे भी जो ब्रांड्स हैं अगर किसी प्रोडक्ट को एक प्राइस के ऊपर लॉन्च कर रहे हैं तो उनको इंश्योर करना चाहिए कि वो प्राइस जो है उनके कस्टमर्स को मिलेगी, ना कि वो ब्लैक माफिया के हाथों लूटेंगे। देखो फ़ोन के साथ बॉक्स में जो अदर कंटेंट है उनमें एक सॉफ्ट सिलिकॉन केस रखा गया है, पैंतालीस वाट का अडाप्टर है, साथ में टाइप सी डेटा केबल है। लुक एंड फील इस फोन की प्राइस के हिसाब से मुझे काफ़ी बेटर लगी है। मतलब साठ हज़ार रुपये की रेंज का फ़ोन है, साठ नहीं बल्कि पैंसठ लगाओ भाई, ब्लैक माफिया वाले भी तो ऐड करने हैं ना इसमें। कर्व डिस्प्ले लेके आता है। बॉक्स पैक कैटेगरी में कोई और फ़ोन कर्व डिस्प्ले आपको नहीं दे रहा, तो Infinix ने कुछ आउट ऑफ the way जाके काम किया जिस पे मैं अप्रिशिएट करता हूँ Infinix को। उसके अलावा अब जो बिल्ड क्वालिटी है इस फ़ोन की, बैक साइड पे प्लास्टिक है, दो तीन कलर ऑप्शंस में ये आता है। साइड फ्रेम भी इसका प्लास्टिक का है। फ्रंट पे गोरिल्ला ग्लास फाइव की प्रोटेक्शन है। ऑडियो जैक यहाँ पे नहीं रखा गया, या तो कन्वर्टर यूज़ करना पड़ेगा या फिर टाइप सी वाली हैंड फ्री या फिर वायरलेस वाले बड्स यूज़ करने पड़ेंगे आपको। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है जो काफ़ी फास्ट और काफ़ी रिलायबल है। उसके अलावा I P fifty four की रेटिंग भी है। स्प्लैशेस पानी के छींटे वींटे उड़ेंगे तो वहाँ पे भी फ़ोन ये अच्छे से सर्वाइव करेगा। हैप्टिक फीडबैक भी इस फोन का काफ़ी बेटर लगा, मतलब फुल ऑन ठक ठक वाला प्रीमियम नहीं है बट नॉर्मल से काफ़ी बेटर वाला एक्सपीरियंस है। फ़ोन का वेट 182 ग्राम के आसपास है, तो आइडियल वेट के अंदर ये डिवाइस है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है, मतलब पतला सा और हल्का सा फ़ोन है। इन एंड फील इस फ़ोन की मैं काफ़ी बेटर और एक प्रीमियम रेट करूंगा for the price segment. Display इस फोन का एक तो प्रीमियम वाइब देता है ना कर्व की वजह से, दूसरा अगर क्वालिटी की बात करते हो तो 6.78 इंच का ये एमोलेड पैनल है। यहाँ पे 10 बिट वाला पैनल है, 1 बिलियन कलर दिखाता है और ऊपर से 120 हर्ट्ज का तड़का भी है। मतलब यह है कि चलने में स्मूथ फील होता है।
स्वाइपिंग स्क्रॉलिंग में ना थोड़े बहुत जिटर वगैरह नोटिस होते हैं जो इस प्राइस सेगमेंट में नॉर्मली हो जाता है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन वीडियो वॉचिंग जो एक्सपीरियंस है इसके डिस्प्ले का वो ओवरऑल काफ़ी बेटर लगा मुझे। डिस्प्ले के कलर्स वगैरह वाइड वन एल वन भी है, नेटफ्लिक्स वगैरह फुल एच डी में चल जाती है और काफ़ी इंजॉयबल एक्सपीरियंस है। देखो जो स्पीकर क्वालिटी है इस फोन की, स्टीरियो सेटअप है, मेन स्पीकर नीचे है, साठ परसेंट साउंड करता है, फोर्टी परसेंट ऊपर वाला स्पीकर साउंड करता है। एक चीज़ जो मुझे अनोइंग लगी ना कंटेंट देखते हुए फुल वॉल्यूम पे, इसकी जो बैक है वो बड़ी बैडली थ्रिल करती है, मतलब वाइब्रेट करती है। अगर आपने तीन चार मिनट का भी कोई कंटेंट फुल वॉल्यूम पे देख लिया तो उंगलियों पे भाई सुन वाला इफेक्ट आ जाता है। आप ये पिन ही देख लो कितना डांस करी है उसकी बैक के ऊपर। और इसका जो ईयर पीस है ना वो भी कोई प्रो मैक्स लाउडनेस वाला इन्होंने लगा दिया है। अगर कॉल्स के दौरान ज़ाहिर है फुल वॉल्यूम किया होता है कॉल का और एक डेढ़ फुट के फासले से भी आवाज़ बाहर को आ रही होती है, तो आपको अगर कानों के पास से सुनना है ना उसको तो आवाज़ आपको कम करनी पड़ेगी, नहीं तो कान भी वाइब्रेट हो जाता है। नाइन फिफ्टी निट्स की पीक ब्राइटनेस है, आउटडोर में हार्श लैंड में भी यूज़ करते हो ना तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी इश्यूज नहीं है। Always on display permanent use कर सकते हो इस फोन के ऊपर, नहीं तो टेन सेकंड्स वाला होता है मोस्टली infinix के फोन पे, बट उसकी जो लाइट इंटेंसिटी है ना वो थोड़ी ज़्यादा है। ओवरनाइट जो आइडल ड्रेन होता है ना, आपको रख के रात को सो गए हो, सुबह उठ के देखना है, अगर आपने ऑलवेज ऑन परमानेंट पे लगाया हुआ है तो सात आठ परसेंट जो बैटरी है ना वो ड्रेन कर जाता है। और देखो अगर आपको कैप्सूल चाहिए तो वो भी इसके ऊपर मिल जाता है, जो मिनी कैप्सूल आजकल हर ब्रांड अपनी मार्केटिंग में यूज़ करता है, infinix ने नहीं किया, बहरहाल इस पे है, चार्जिंग एनिमेशंस वगैरह वो शो करता है। परफॉर्मेंस मीडियाटेक हीलियो जी नाइन्टी नाइन है इस फोन में, प्राइस के हिसाब से सुपर बेस्ट हार्डवेयर नहीं है, बट इतनी कैपेसिटी ज़रूर रखता है कि आपके नॉर्मल टू जो मॉडरेट टाइप के डे टू डे टास्क है उनको अच्छा हैंडल कर लेता है। कॉम्बिनेशन में साथ eight G B RAM L P D D R four X वाली जो मल्टीटास्किंग को बेटर मैनेज कर लेती है, और दो सौ छप्पन G B U F S two point two वाली स्टोरेज है जिसको आप एक्सपेंड नहीं कर सकते, मेमोरी कार्ड लगाने के ऑप्शन नहीं है इस फोन में, बट हाँ दो सौ छप्पन जी बी भी अच्छा नंबर है यार स्टोरेज का। देखो डे टू डे टाइप की जो परफॉर्मेंस है वो ठीक है, कैजुअल गेमिंग आप करते हो तो वो इसके ऊपर मतलब हो जाएगी। पबजी खेली है फोर्टी एफ पी एस करवाता है, यहाँ पे जायरो हार्डवेयर वाला है। ओवरऑल जो गेम प्ले है काफ़ी डिसेंट है, फोर्टी एफ पी एस के हिसाब से थोड़ा बहुत कहीं पे कहीं ना F P S drop notice होता है, बट कैजुअल गेमिंग कर रहे हो तो ये चीज़ें बियरेबल होती हैं इस चीज़ पे। और कॉल ऑफ ड्यूटी खेली है, मीडियम ग्राफिक्स के ऊपर चलती है, अच्छा गेम प्ले है एक कैजुअल गेमिंग के हिसाब अगर आप कॉल ऑफ ड्यूटी खेलते हो। और एसफाल्ट नाइन भी ट्राई किया मैंने तो वहाँ पर भी जो है डिसेंट गेम प्ले आपको मिल जाता है। बैटरी टाइमिंग भी इस फोन की काफ़ी बेटर लगी है मुझे। पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी है, साथ में पैंतालीस वाट की infinix की सुपर चार्ज टेक्नोलॉजी है, जो infinix एडवर्टाइज कर रहा है कि तीस मिनट में zero to seventy five percent charge करता है। मेरी टेस्टिंग में मैंने फोर परसेंट से लगाया, तीस मिनट में वो आया सेवेंटी परसेंट के ऊपर, फुल चार्ज कोई बावन मिनट के आसपास हो गया। तो चार्जिंग टाइमिंग भी अच्छी है। और मैंने वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर रख के इसको कंसिस्टेंट हैवी यूज़ किया, जहाँ पे मैं डेटा कनेक्शन के ऊपर यूज़ कर रहा था, हॉटस्पॉट भी दिया हुआ था मैंने और हैवी यूजिंग हो रही थी, तो छः घंटे से प्लस इसका स्क्रीन ऑन टाइम मुझे मिला। और मॉडरेट टाइप का यूज़ है, जो हैवी से थोड़ा सा नीचे वाला यूज़ होता है, उसमें इसने आठ घंटे से ऊपर का मुझे स्क्रीन ऑन टाइम दिया। अगर आपका लाइट यूज़ है तो ये डेढ़ दिन भी निकाल जाएगा अगर आप ऑटो स्विच पे रखते हो रिफ्रेश रेट को, मतलब अच्छा बैकअप इसकी बैटरी से आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। बैटरी ड्रेन का मैंने कोई ऐसा इशू नोटिस नहीं किया, बट वो जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है ना उस पर मैंने आपको बताया कि लाइट इंटेंसिटी ज़्यादा है, ओवरनाइट वाला जो ड्रेन है ना वो सात से आठ परसेंट है, कभी कभी दस परसेंट भी मैंने नोटिस किया है। तो ये चीज़ें हैं बस, बट ओवरऑल बैटरी बैकअप ठीक लगा मुझे। और हाँ, बाईपास चार्जिंग का ऑप्शन भी है, अगर आपने डेटा केबल प्लग की हुई है ना इसके ऊपर तो बैटरी को वो बाईपास करेगा, डायरेक्टली मदरबोर्ड को सप्लाई देता है, तो जिसे फ़ोन यूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल है जिस तरह लैपटॉप के ऊपर आप बैटरी रिमूव करके डायरेक्ट चार्जर प्लग करके लैपटॉप यूज़ कर सकते हो ना, तो बिल्कुल वही सिनेरियो है। बाकी कॉल क्वालिटी काफ़ी बेटर है इस फोन की, सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक भी दिया हुआ है, ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी है, यहाँ पे चुपके वाली जो होती है, वोल्टी का जो सपोर्ट है वो भी मिल जाता है, वाईफाई कॉलिंग का सपोर्ट भी इस फोन में रखा गया है, एनएफसी का भी ऑप्शन इस फोन के ऊपर रखा गया है। जो फोर जी प्लस है ना, देखो फोर जी प्लस का सपोर्ट इस फोन में अवेलेबल है, नज़र आता है कभी कभार, चौबीस घंटे में कोई दो तीन घंटे के लिए मुंह दिखाने के लिए आ जाता है फोर जी प्लस, उसके बाद गायब हो जाता है। मेरा जो प्राइमरी सिम कार्ड है वो लगा हुआ है, मेरे दूसरे फ़ोन में रियलमी में वो लगा हो तो उस पर कंसिस्टेंट फोर जी प्लस रहता है, बट यहाँ पे एक डेढ़ घंटे के लिए आता है फिर गायब हो जाता है। देखो अभी तक तो सब कुछ अच्छा ही चल रहा था, एक चीज़ जो मेरे लिए ज़्यादा अनोइंग रही है, ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग रही है, और वो चीज़ मेरे लिए डील ब्रेकर हो सकती है इस फ़ोन को लेके, वो इस फ़ोन का सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है। एंड्रॉयड लेटेस्ट ही है थर्टीन, उसके ऊपर जो Infinix की यूआई है ना, यहाँ पे चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं। अब गड़बड़ कैसे, एक फ़ोन को रिव्यू करते हुए मैं अपना प्राइमरी सिम कार्ड स्विच कर लेता हूँ और जितने दिन मैंने टेस्टिंग करनी है मेरे पास वही जो डिवाइस है वो एज ए प्राइमरी फ़ोन चलती है। इसका जो यूआई है Infinix का, देखो पच्चीस तीस हज़ार रुपये वाले फ़ोन में भी same kind of UI experience, same kind of bloatware, पचास साठ हज़ार रुपये इवन एक लाख रुपये वाले फ़ोन तक चले जाओ तो ये यूआई का एक्सपीरियंस काइंड ऑफ सेम ही रहता है, ब्लॉटवेयर भी सेम ही रहता है। इस फ़ोन को यूज़ करते हुए लाइक मैं गेम खेल रहा हूँ और मैंने एक गेम को बंद किया, मैं दूसरी गेम पे जा रहा हूँ, जैसे उसको मैंने क्लिक किया गेम ओपन होती है, स्क्रीन फ्रीज हो जाती है उसकी, राइट लेफ्ट सज्जे खब्बे इधर उधर घुमाया, कुछ भी नहीं हुआ, फ़ोन को रीस्टार्ट करना पड़ा मुझे। उसके अलावा मैं सोशल मीडिया स्क्रॉलिंग कर रहा हूँ, एकदम ऐप जो है वो क्रैश हो जाती है। ओकेजनली कभी कभी होता है, हर बार नहीं होता, बट कभी कभार भी क्यों हो भाई, साठ हज़ार रुपया, पैंसठ हज़ार रुपया, पाँच हज़ार रुपया माफिया वाला भी लगाओ बीच में। उसके अलावा नॉर्मल डिवाइस इन्फो वाली ऐप ओपन करो, वहाँ पे भी चीज़ों को आगे पीछे कर देता है। ऐप्स ओपन करते हुए क्लिक कर रहे हो, दस बार ठीक ओपन करेगा, एक बार किसी ऐप पे क्लिक किया वो ओपन क्यों नहीं हुई, दोबारा क्लिक करना पड़ता है। तो ये चीज़ें मैंने नोटिस की हैं इसके फ़ोन के ऊपर यूज़ करते हुए और मैं काफ़ी डिसअपॉइंट हुआ। और देखो इस फ़ोन का कॉल के दौरान जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है ना, वो भी मुझे थोड़ा मेल फंक्शन करता हुआ मिला है। मतलब कॉल पे फ़ोन को मैंने कान पे लगा लिया है, कभी बंद हो रहा है, कभी चल रहा है, कभी बंद हो रहा है, कभी चल रहा है। और ये मैंने काफ़ी टाइम नोटिस किया जब मैं कॉल पे था। तो ये भी कोई सॉफ्टवेयर बग ही है इसमें। ओवरऑल जो टच रिस्पॉन्स है ना फ़ोन का, उसका मेनली कोई भी इशू नहीं है, बट ये जो शदीद किस्म के सॉफ्टवेयर बग्स है ना, जिसमें स्क्रीन फ्रीज हो जाती है और इस तरह के जो इश्यूज मैंने आपको हाईलाइट किए हैं, ये काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर की वजह से है। प्राइस के हिसाब से ना, अब मैं अगर आप मेरा चैनल काफ़ी टाइम से फॉलो कर रहे हो तो मैं आपको मेरे प्राइमरी फ़ोन ये है Realme G T master edition में यूज़ कर रहा हूँ। अब अगर आप भी कोई ओप्पो, वीवो, रियलमी, सैमसंग वगैरह या आपने कोई किट फ़ोन चला लिया गूगल पिक्सल का, आप Infinix के यूआई के साथ एडजस्ट नहीं हो सकते, ये चीज़ आपने माइंड में रख लेनी है। तो क्योंकि यूआई का जो एक्सपीरियंस है ना वो मेन एक्सपीरियंस होता है। अब मैं मतलब कोशिश कर रहा हूँ कि भाई जल्दी से जल्दी मैं सिम इसमें से निकालूं और अपने मैं प्राइमरी फ़ोन के ऊपर लगाऊं, मतलब इस तरह की मेरी जान अटकी हुई है।
कि सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस जो है ना वो सारे मज़े को किरकिरा किए जा रहा है मेरे। और सॉफ्टवेयर में एनिमेशंस पे भी कोई काम नहीं किया गया, लाइक जो जेस्चर एनिमेशंस है वो बिल्कुल ऑर्डिनरी सी हैं। प्राइस के हिसाब से अगर एनिमेशंस वगैरह पे काम किया हो तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस बेटर हो जाता है। पोवा पे मैंने देखा टेक्नो ने काम किया हुआ थोड़ा सा, लेकिन Infinix ने एनिमेशंस पे काम नहीं किया। और मेन जो चीज़ है अपडेट्स को लेकर, सॉफ्टवेयर अपडेट्स को लेकर, जो Infinix का ट्रैक रिकॉर्ड आप चेक करोगे ना तो कोई भाई प्रॉमिस नहीं है, अपडेट आनी है नहीं आनी कुछ पता नहीं है। मोस्ट ऑफ द टाइम नहीं देते भाई ये अपडेट, एक ही सॉफ्टवेयर पे आती है वही चलता रहता है। तो ये जो चीज़ें हैं ना सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस को लेके, जो अपडेट्स को लेके, ये एक बिग क्वेश्चन मार्क रहने वाला है इस फोन के साथ। इस फोन की कैमरा परफॉर्मेंस पे आता हूँ। बैक पे आपको तीन कैमराज नजर आ रहे हैं, काम का एक सेंसर है 108 मेगापिक्सल, ना कोई अल्ट्रा वाइड ना कोई टेलीफोटो सेंसर इस रेंज में, बट स्टिल कैमरा मॉड्यूल का design is looking like a wow. तो ये सीन है। डे टाइम पे मैंने फोटोज़ कैप्चर की हैं, अच्छी डिटेल के साथ फोटोग्राफी कर लेता है काफ़ी सिनेरियोज में, बट जहाँ पे आता है ना लाइट कंट्रोल के मामला, तो उसमें चीज़ें थोड़ी बहुत इधर उधर कर देता है। आप फेस के ऊपर डायरेक्ट लाइट आ रही है तो उसको एक्सपोजर को बैलेंस नहीं किया, थोड़ा सा ब्लोन आउट कर गया चीज़ों को। पोर्ट्रेट्स भी अच्छे कैप्चर करता है, edge direction सब टाइम हिट एंड मिस कर जाता है, लेकिन ठीक है। इंडोर लो लाइट में मैंने फोटोज ट्राई की हैं तो वहाँ पे भी फोटोज अच्छी डिटेल के साथ ये कैप्चर करता हुआ मिला मुझे। आउटडोर नाइट शॉट्स मैंने ट्राई किए हैं तो नाइट मोड जो है ना इसका सुपर एक्सपोजर को बढ़ा देता है, मतलब लाइट को बढ़ा देता है और ओवर शार्पनिंग कर देता है फोटो की, जिससे जो डिटेल्स हैं वो भी मतलब मज़े की नहीं रहती। तो नाइट जो फोटोज़ है ना वो इतनी कोई इंप्रेसिव नहीं लगी मुझे इसकी। वीडियोग्राफी है वहाँ पे चीज़ें काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है, मतलब Infinix इस फोन को व्लॉगिंग पे मार्केट कर रहा है और इसकी बैक पे आपको टू के थर्टी एफ का मैक्सिमम सपोर्ट मिलता है। जो स्टेबलाइजेशन है वो टेन एटी भी थर्टी एफ के ऊपर जाके आती है, तो वहाँ पे भी थोड़ा क्रॉप सेंसर यूज़ करता है और वही जो एक्सपोजर रिलेटेड चीज़ें आगे पीछे रहती हैं टिपिकल Infinix के फ़ोन की वीडियोग्राफी में वही चीज़ें मिलती हैं। तो यहाँ पे वीडियोग्राफी बिल्कुल भी मज़े की नहीं लगी मुझे इस फोन की। फ्रंट सेल्फी 50 मेगापिक्सल की है। डे टाइम के ऊपर मैंने फोटोज ट्राई की हैं, काइंड ऑफ डिसेंट डिटेल ये फोटोग्राफी में फ्रंट साइड से भी प्रोवाइड कर देता है, बट जहाँ पे लाइट कंट्रोल के मामला आते हैं तो एक्सपोजर को चीज़ें आगे पीछे कर जाता है। डायरेक्ट लाइट आ रही है फेस पे, एक्सपोजर को बैलेंस नहीं कर पाया, तो इस तरह की इनकंसिस्टेंसी है एक्सपोजर को लेकर फ्रंट साइड पे भी। इंडोर लाइटिंग में मैंने फोटोज़ को ट्राई किया है, काइंड ऑफ अच्छी डिटेल्स मुझे मिली हैं इसके इंडोर लाइटिंग में भी, तो फोटोग्राफी की हद तक ठीक है। और जो व्लॉगिंग है इसकी फ्रंट साइड से टू के थर्टी एफ तक है मैक्सिमम, और Infinix इसको व्लॉगिंग के लिए मार्केट कर रहा है। मुझे ये चीज़ समझ में नहीं आई कि आपने स्टेबलाइजेशन भी नहीं दी, कोई फोर के टाइप के भी मतलब कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं की, फिर भी आप व्लॉगिंग के लिए मार्केट कर रहे हो और व्लॉगिंग में दुनिया हिल रही है इधर उधर। डे टाइम पे देखो एक्सपोजर रिलेटेड बहुत इश्यूज हैं, बैकग्राउंड के ऊपर हार्श जो लाइट है ना उसको ब्लोन आउट किया जा रहा है। फोटोग्राफी वाली साइड पे इस फोन को मैं पासेबल नंबर दे सकता हूँ, बट व्लॉगिंग वाली साइड पे मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आया ये फ़ोन। और अगर आप इसको एज ए फुल फ्लैज कोई कैमरा फ़ोन देख रहे हो या व्लॉगिंग के लिए कंसिडर करना चाह रहे हो तो ये फ़ोन आपके लिए नहीं बना हुआ। तो कंक्लूजन बिल्कुल सिंपल है, अगर आप शुरू से मेरी वीडियो देखते हुए आ रहे हो फिर वर्डिक्ट देख रहे हो तो फिर ही आपको इसकी समझ आएगी। Infinix ने नो डाउट कुछ डिपार्टमेंट्स में अच्छा काम किया है, डिज़ाइन को लेके, डिस्प्ले जो कर्व है इसकी स्क्रीन की क्वालिटी को लेके, चार्जिंग, फास्ट चार्जिंग, इस तरह की चीज़ों को लेके, मतलब ठीक है फ़ोन।
कैमरा लवर्स के लिए नहीं है, डेडिकेटेड गेमर्स के लिए नहीं है। अगर आप एक ऐसे यूज़र हो जिसको बॉक्स पैक कैटेगरी में कर्व डिस्प्ले वाला स्टाइलिश फ़ोन चाहिए, ड्यूल सिम आप चला सको, normal day to day use में ठीक रहेगा, सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस को लेके जो रोले मैंने आपको बताया अगर वो आप फेस कर सकते हो तो फिर आप इस फ़ोन की तरफ देख सकते हो। बट अगर आप एक ऐसे यूज़र हो जो साठ सत्तर हज़ार रुपये की रेंज में ऑलरेडी कोई हैवी वाला किट फ़ोन चला चुका है, वन प्लस, गूगल पिक्सल या इस तरह के फ़ोन्स आपने चला लिए हैं, या फिर Realme, Samsung, Oppo, Vivo type के यूआई को यूज़ कर लिया, तो आपसे इस टाइप के यूआई के ऊपर ये जो मैंने इश्यूज़ भी हाईलाइट किए हैं आप बियर नहीं कर सकते इस, इस फ़ोन को। तो उस तरह के यूज़र्स के लिए ये फ़ोन मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। बाकी हाँ, नॉर्मल जिसने Infinix ही यूज़ किया हुआ है वो इस फ़ोन पे आना चाहता है, जो कंप्रोमाइज़ मैंने बताया है उसको समझ में आते हैं, तो वो फिर इस फ़ोन की तरफ देख सकता है। ये जो कंडीशनल रिकमेंडेशन है ना, वो मैंने इसलिए मेंशन किया ताकि क्लियर हो सके कौन सा यूज़र ले सकता है कौन सा नहीं ले सकता। I hope कि चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।